हेलो बच्चों। बच्चों, बच्चे सभी के प्रिय होते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चों का स्वभाव बड़ा ही निर्मल, निश्चल होता है। वह चुपचाप, शांत, बिना किसी कार्य के एक जगह नहीं बैठ सकते। बच्चे सदैव वर्तमान में जीते हैं। उन्हें बीते कल की बिल्कुल चिंता नहीं होती है, ना ही आने वाले समय के लिए भी चिंतित होते हैं। वह अपना हर एक पल खुशी के साथ जीते हैं। जब वह नई जगह जाते हैं तो वह वहाँ नए मित्र बना लेते हैं। अतः बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक में आए पाठ मित्रता का अध्ययन करेंगे। मित्र, सखा, दोस्त अर्थात फ्रेंड बनाने के लिए बच्चों को कोई सीमा रेखा अर्थात क्राइटेरिया की ज़रूरत नहीं होती। बच्चे न तो रंग रूप देखते हैं, न जात पात देखते हैं, न अमीर गरीब देखते हैं। उन्हें तो बस अपने जैसा ही मस्त मौला व्यक्तित्व चाहिए दोस्त बनाने के लिए। बच्चों, आज हमारे इस पाठ में कोई कहानी या प्रेरणादायक प्रसंग नहीं है, बल्कि इस पाठ द्वारा बातचीत करने का तरीका बताया गया है एवं बड़े छोटों के लिए किस प्रकार आदर सूचक शब्द का प्रयोग कर हम अपनी भाषा वाणी को अधिक प्रभावी बना सकते हैं, वार्तालाप के द्वारा बताया गया है। और बच्चों, इस पाठ में चार प्रमुख पात्र हैं, अर्थात फोर कैरेक्टर हैं। ये चारों बच्चे खेल के मैदान में एक दूसरे से मिलते हैं और बातचीत करते करते अपने परिवार के सदस्यों, अपने निवास स्थान एवं अपने परिवार के सदस्यों की विशेषताएँ एक दूसरे से वार्तालाप के ज़रिए बताते हैं और इन्हीं बातचीत के द्वारा उनमें मित्रता हो जाती है। ये चार प्रमुख पात्र हैं तबस्सुम, अर्नाल्ड, विहंग एंड क्षमा। तो चलिए हम भी इनकी बातचीत को सुनते हैं और इनसे परिचित होते हैं। सबसे पहले हम अर्नाल्ड से मिलते हैं और उसकी बातचीत को सुनते हैं। अर्नाल्ड क्या कह रहा है? नमस्ते, मेरा नाम अर्नाल्ड है। मैं छतरी तालाब के सामने रहता हूँ। अब हम अपने दूसरे मित्र से मिलते हैं, तबस्सुम। तबस्सुम क्या कह रही है? मित्रों, मेरा नाम तबस्सुम है। मैं पाठशाला के समीप रहती हूँ। समीप अर्थात पास में।
देखते हैं तीसरा मित्र कौन है? क्षमा। क्षमा क्या कह रही है? सुनो, मैं क्षमा हूँ, बाज़ार के पास रहती हूँ। अब हम इनके चौथे मित्र से मिलते हैं। विहंग। विहंग क्या कह रहा है? नमस्ते, मैं विहंग, बस स्टैंड के पीछे रहता हूँ। इन बच्चों ने अपना परिचय एक दूसरे से तो दे दिया। अब यह अपने परिवार का परिचय कराएँगे। देखते हैं सबसे पहले कौन अपने परिवार का परिचय करवाता है। अर्नाल्ड। अर्नाल्ड अपने परिवार के बारे में बताता है अपने मित्रों को। क्या बताता है? मेरे घर में दादाजी, माताजी और छोटी बहन है। अब जब अर्नाल्ड ने बता दिया तो दूसरे मित्र भी अपने परिवार का परिचय देते हैं। देखते हैं दूसरे कौन से मित्र हैं। तबस्सुम। तबस्सुम भी अपने परिवार का परिचय देती है। कौन कौन उसके परिवार में है? बताती है, मेरे घर में माताजी, पिताजी और बुआ जी रहती हैं। बुआ जी हमें ज्ञान विज्ञान की रोचक कहानियाँ सुनाती हैं। बच्चों, बुआ जी के बारे में पता है ना? बुआ जी अर्थात पिताजी की बहन, और रोचक मतलब होता है मजेदार। इस प्रकार विहंग भी अपने माता-पिता अर्थात अपनी परिवार के बारे में हमें बताता है। विहंग क्या बताता है? विहंग बताता है कि मेरे पिताजी वकील हैं, वे न्यायालय में किस्से सुनाते हैं। अर्थात विहंग ने अपने पिताजी के बारे में बताते हुए कहा कि उसके पिताजी वकील हैं। न्यायालय मतलब होता है अदालत, कोर्ट। और बताया कि जब भी वह अदालत से आते हैं वापस तो मुझे मज़ेदार अर्थात बहुत अच्छे अच्छे किस्से और कहानियाँ सुनाते हैं। आगे अर्नाल्ड भी अपने परिवार से परिचित करवाता है। क्या बताता है? अर्नाल्ड, मेरी माताजी सरकारी अस्पताल में नर्स हैं। और वह क्षमा से पूछता है, तुम्हारी माताजी क्या करती हैं? तब क्षमा अर्नाल्ड को बताती है कि उसकी माताजी सरपंच हैं और बताती है कि कल मेरी बहन का जन्मदिन है, तुम सब जरूर आना। इस प्रकार इन बच्चों ने एक दूसरे से परिचय करते करवाते अपने घर पे भी बुला लिया। इसीलिए कहते हैं ना, बच्चे बड़े ही निर्दोष और निर्मल होते हैं।
अब जब क्षमा ने अपने घर पे आने का निमंत्रण अर्थात न्योता दिया तो तबस्सुम ने क्या कहा? तबस्सुम ने कहा हाँ हाँ मैं तुम्हारी मदद के लिए ज़रूर आऊँगी। मदद अर्थात सहायता, हेल्प अर्थात तबस्सुम क्षमा के घर ज़रूर जाएगी बर्थडे पार्टी में उसकी मदद करने के लिए। इस प्रकार ये चारों जो बच्चे हैं एक दूसरे से वार्तालाप करते करते एक अच्छे मित्र बन जाते हैं और विहंग कहता है, आज से हम सब अच्छे मित्र हैं। और बच्चों, इस पाठ में हमारे कुछ सहायक अर्थात हेल्पर के बारे में भी बताया गया है। हेल्पर आपको नहीं पता? हमने पिछली कक्षा में करो और जानो पाठ में अपने कुछ सहायकों के बारे में पढ़ा था। इसमें भी हमारे कुछ सहायक मित्र हैं, तो चलिए उनके बारे में जानते हैं। वकील, विहंग के पिताजी एक वकील हैं। वकील कोर्ट में काम करता है और वह लोगों की समस्या सुनकर लोगों के पक्ष विपक्ष में केस लड़ता है। हमारी अगली सहायिका नर्स है। अर्नाल्ड की माताजी सरकारी अस्पताल में नर्स हैं। नर्स का कार्य क्या होता है? नर्स अस्पताल में मरीजों की सेवा करती है तथा डॉक्टर की भी सहायता करती है। हमारी एक और सहायिका के बारे में इस पाठ में बताया गया है और वह है सरपंच। क्षमा की माताजी सरपंच हैं। सरपंच का कार्य क्या होता है? सरपंच गांव का मुखिया होता है, उसको हेड ऑफ विलेज बोलते हैं। यह हर संभव गांव के भलाई एवं विकास के लिए कार्य करता है, जिससे गांव के लोगों के साथ गांव का भी विकास होता है। इस प्रकार बच्चों, ये सभी सहायक हमारी सहायता करते हैं एवं हमारे जीवन को और सरल और सुरक्षित बनाते हैं। इस प्रकार बच्चों, इस पाठ द्वारा हमने अलग-अलग बच्चों द्वारा उनके परिवार के सदस्यों के परिचय का वार्तालाप देखा और सुना और हमने यह भी सीखा कि किस प्रकार किसी नए अपरिचित व्यक्ति को हमें अपना परिचय देना चाहिए। उससे बातचीत करते समय हमें प्रथम अभिवादन करना चाहिए, अर्थात उसका सबसे पहले अभिवादन करना चाहिए, अर्थात ग्रीट करना चाहिए एवं अपने परिवार के सदस्यों के बारे में बताते हुए उनके साथ आदर सूचक शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, जैसे माताजी, पिताजी, बुआ जी इत्यादि का प्रयोग करना चाहिए।
अतः बच्चों, आप भी नए मित्र बनाइए, उनको अपना परिचय दीजिए, अपने परिवार के सदस्यों से उनका परिचय करवाइए और मुझे हिंदी की अगली कक्षा में अपने नए मित्र के बारे में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए धन्यवाद।